अलो दोस्तों चैसरी रादे चैसरी किष्णा आज हम पढ़ते हैं ब्रजवासा पर क्रिया के बारे में कि ब्रजवासा में क्रिया की परवासा क्या होती है उसकी एक्जाम्पिल कैसे होते हैं यहां पर मैं पहले परवासित करता हूं क्रिया को काउ बस्तू या चीजन के बारे में कहवे के लिए प्रियोकर विवारे सब्तन्य बर्ब क्रिया के हमते हैं क्रिया क्यों प्रकार की है मतलब क्रिया के क्यों प्रकार रहमते हैं अकर्मक्रिया सक्र्मक्रिया द्विक्र्मक्रिया अकर्मक्रिया जिन क्रियान को असर करता पर पड़तो है बाय अकर्मक कहला है बाय अकर्मक्रिया के हमते हैं जैसे राकिस रोमतो है मतलब राकिस रोता है पपू खामतो है, पपू खाता है, जैसे खाना खानो, पीना पीनो, मुआ खानो, रहना रहनो, जो भरजवासा है, उसका जो अंतिम सरूप होता है, वो अउकारांत है, सब्दों के अंत में ओक इधनी निकलती है जैसे सोना सोनो पाटना काटनो चलना चलनो सकर्मक क्रिया इसके बाद दूसरे नमर आता है जिन क्रियान को असर करम पर पढ़तो है बाए सकर्मक कहनते हैं कि मैं लिख लिखता हूं जो लिख है वो लिखा जा रहा है पर है प्रभाप पढ़есть मीर्वलंत और लाना करता की condition मैंने राम को पस्तक दिय या मैंने राम को पस्तक दिय डद्दू ने मोँ पैते पईसे ले, मतलब पिता जीने मुझसे पैसे ले थे तो इसमें लेना एक क्रिया है लेकिन इसमें बता रहा है कि कि दुए कर्मक इसमें करमदोगे और प्रेनार्त क्रिया बनावे के लिए ज़्यादा ते दातुन थे दो दो प्रेनार्त क्रिया बनते जैसे गिरना गिरवाना चड़ना चड़वाना मतलो कोजिटिव खुदना करके किसी और से करवाना पीटना पिटवाना लूटना लुटवाना इसी गो चड़नों चड़वानों पीटना पिटवानों लूटनों लुटवानों आदि जैसे कि सुरेस कलिव कर रहा है मतलो सुरेस नासता पानी कर रहा है हरी लड हरी लड्डू खा रहा हैं चिडिया आसमान में उड़ रही है इस तरील着 सी छोवरा सवन के उपर गुलाल भुरक रहे हैं मतलब लड़का सबी के उपर गुलाल इडेल रहा है गुरू जी बंदर न तार रहे हैं मतलब गुरू जी बंदरों को भगा रहे हैं पूप बाप है पहरार हो है वो उस पे अपना गुस्सा निकल रहे है छोरी भाड जावे को मूडो बना रही है लड़की भाड जाने का बहाना बना रही है तो ये ती दूस्तों करिया आगे पढ़ेंगे एडजेक्टिव राधे राधे